सरकार के हाथ को मजबूत करने के लिए गैर सरकारी संगठनों के सहयोग से तालुका और ग्रामीण क्षेत्रों में टीकाकरण के लिए घर घर जाकर टीकाकरण के उद्देश्य को पूरा करने में तेजी लाने के लिए कलेक्टर विमला आर द्वारा निर्देश दिए गए।
वह कलेक्ट्रेट के बचत भवन में आयोजित जिला कार्यालय की बैठक को संबोधित कर रही थी। Resident deputy collector Vijaya Bankar, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सेलोकर, अमित टंडन, जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी अंकुश गावंडे, एनएमसी के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी उपस्थित थे, जबकि अल्पना बोस और डॉक्टर संजय माने ने वर्चुअल सिस्टम के माध्यम से चर्चा में भाग लिया। जिले में पहली खुराक का चौहत्तर प्रतिशत टीकाकरण किया जा चुका है, लेकिन दूसरी खुराक की खुराक उसमें कम है। इसके लिए गैर सरकारी संगठनों के सहयोग से लोगों में जागरूकता पैदा कर टीकाकरण अभियान को तेज किया जाए, जो कि कोरोना टीकाकरण को लेकर नागरिकों में एक भ्रांति है। जागरूकता बढ़ाएं और ग्रामीण क्षेत्रों में घर घर जाकर टीकाकरण कराएं। उन्होंने कहा कि इस काम में माविम के महिला स्व सहायता समूह आत्मा और कृषि समूह की मदद लें। टीकाकरण प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाता है और बीमारी को रोकने के लिए ताकत बनाता है, इसलिए मृत्यु दर और सुरक्षा की दृष्टि से टीकाकरण करना आवश्यक है। उन्होंने कहा, लायंस क्लब ने 7000 टीकाकरण लक्ष्य को पार करने पर उन्हें बधाई दी। स्वास्थ्य प्रणाली को इस काम को प्राथमिकता देनी चाहिए और टीकाकरण करना चाहिए और संभावित तीसरी लहर का सामना करने में सक्षम होना चाहिए। गर्भवती महिलाओं और बुजुर्गों को टीकाकरण वैन द्वारा टीकाकरण केंद्र लाया जाए। उन्होंने उम्मीद जताई कि महिलाओं के टीकाकरण को पिछले महीने उसी तरह से सहज प्रतिक्रिया मिली, जिस तरह 8 से 14 अक्टूबर के बीच होने वाले कवच टीकाकरण अभियान को अच्छी प्रतिक्रिया मिलेगी। उन्होंने पहली खुराक का टीकाकरण पूरा करने के बाद ही दूसरी खुराक के टीकाकरण पर अधिक से अधिक जोर देने के निर्देश दिए। टीकाकरण अध्ययनों से पता चला है कि कोविड वैक्सीन लाभार्थियों में दूसरों को संक्रमित करने का जोखिम बहुत कम होता है और गंभीर बीमारी विकसित होने का जोखिम कम होता है। कोविड रोग मृत्यु के जोखिम को भी कम करता है। इसलिए जिन हितग्राहियों को पहले टीकाकरण नहीं कराया गया है, वे मिशन कवच कुंडल अभियान का लाभ उठाकर टीकाकरण कराएं। इसी तरह पहली खुराक लेने के बाद दूसरी खुराक के पात्र हितग्राही भी टीका लेकर अभियान के लिए पंजीकरण कराएं। शुरुआत में अमित टंडन ने एक प्रेजेंटेशन के जरिए जियो एनजीओ प्लेटफॉर्म के बारे में जानकारी दी। परिचय में जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सिलोकर ने कवच टीकाकरण की जानकारी देते हुए कहा कि टीकाकरण से कोरोना वायरस का प्रकोप नहीं होगा। अगर ऐसा होता है तो इसका कोई असर नहीं होगा। दूसरी खुराक के लिए युद्ध के मैदान में काम करना जरूरी है। उन्होंने जिले के सभी संस्थानों से इसमें भाग लेने की अपील की।
स्वास्थ्य प्रणाली को कम टीकाकरण वाले गांवों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए और घर घर टीकाकरण करना चाहिए। इसके लिए तालुका स्तर पर एक नोडल अधिकारी नियुक्त किया जाएगा। वहीं इस कार्य में ग्रामीण क्षेत्रों के जनप्रतिनिधियों की मदद ली जाए। उन्होंने कहा कि तालुका स्तर पर बैठक कर टीकाकरण की योजना बनाई जाए। बैठक में एनजीओ के सदस्यों ने अपने विचार व्यक्त किए। बैठक में जिले के गैर सरकारी संगठनों के पदाधिकारी और विभिन्न विभागों के अधिकारी शामिल हुए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.